अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको fiverr पर प्रोफेशनल गिग बनाना सिखाऊंगी जो आपकी रैंक करेगी। आपने जाना है यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ जाने के बाद आप जाएंगे प्रोफाइल में, और प्रोफाइल में जाने के बाद आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आएगा क्रिएट अ न्यू गिग का। आपने यहाँ पर क्रिएट अ न्यू गिग पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपके fiverr अकाउंट के गिग क्रिएट होगी। आप जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछेगा गिग टाइटल। आप जो भी सर्विस दे रहे हैं fiverr पर, आपने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कीवर्ड्स निकाल के रिसर्च करके, कीवर्ड्स जो हैं उस पर रिसर्च करके आपने यहाँ पर एक टाइटल देना है अपनी सर्विस के अकॉर्डिंग। आप जो भी सर्विस दे रहे हैं आप fiverr पर जाएं और वहाँ पर देखें लोगों ने किस तरीके से टाइटल दिए हुए हैं, तो आप थोड़ी रिसर्च करें, कीवर्ड्स निकालें और फिर यहाँ पर टाइटल दें। जैसे मैं यूट्यूब थंबनेल की सर्विस दूंगी तो मैंने यहाँ पर अपना टाइटल दे दिया है, I will create attractive and catchy YouTube thumbnail. इसी तरह आपने भी यहाँ पर अपना टाइटल देना है कीवर्ड्स निकालने के बाद। उसके बाद वो आपसे कैटेगरी पूछेगा, आपके टाइटल की जो भी कैटेगरी है आपने वो यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। मेरे टाइटल की जो कैटेगरी थी वह सिलेक्ट कर लूँगी। यहाँ पर सिलेक्ट अ कैटेगरी पर क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे मेरी ग्राफिक्स एंड डिज़ाइन थी तो मैंने ग्राफिक्स एंड डिज़ाइन कर लिया। उसके बाद सिलेक्ट अ सब कैटेगरी करना है। सब कैटेगरी में मैंने सोशल मीडिया डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लिया है यहाँ पर। उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे सर्विस टाइप में, तो जो भी सर्विस दे रहे होंगे वो सिलेक्ट कर लेनी है। मैंने यहाँ पर थंबनेल्स की सर्विस देनी है तो थंबनेल्स डिज़ाइन सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर प्लेटफॉर्म पर प्लेटफॉर्म पर मैंने यहाँ पर सोशल मीडिया कर दिया है। अब हमें यहाँ पर टैग्स लिखने हैं। टैग्स आपको पता है कि हर चीज़ में अहम किरदार अदा करते हैं, तो यहाँ पर भी आपने कीवर्ड्स के टैग्स लिखने हैं। वही बात मैं आपको बोलूँगी, जैसे टाइटल में आप पहले सर्च करेंगे कि कौन-कौन से कीवर्ड्स आ रहे हैं, उस पर रिसर्च करेंगे पूरी और कीवर्ड्स निकालेंगे, टाइटल लिखेंगे। इसी तरीके से आपने यहाँ पर भी टैग्स भी वही लिखने हैं जो कीवर्ड्स के हों। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है YouTube thumbnail, thumbnail YouTube thumbnail, उसके अलावा यहाँ पर मैंने लिखा थंबनेल डिज़ाइन और लास्ट मैंने लिखा डिज़ाइन थंबनेल। इसी तरीके से आपने भी लिखने हैं। यहाँ पर एटलीस्ट आपने फाइव टैग्स देने हैं। उसके बाद आप यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमने ओवरव्यू कंप्लीट कर लिया। अब हम सेकंड पे आ गए हैं प्राइसिंग पे। प्राइसिंग में आने के बाद यहाँ पे आप जो भी सर्विस देना उसके अकॉर्डिंग प्राइस बताएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर ऑफर पैकेजेस पर क्लिक कर देंगे तो हमारे पास तीन तरह के पैकेजेस आ जाएंगे। सबसे पहला है बेसिक, दूसरा है स्टैंडर्ड और तीसरा है प्रीमियम। आपने यहाँ पर पैकेजेस के नेम देने हैं। सबसे पहले हम बेसिक का नेम देंगे। यहाँ लिखा हुआ है नेम योर पैकेज, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है नेम बेसिक। फिर सेकंड स्टैंडर्ड पर यहाँ पर भी नेम देना है तो मैंने यहाँ पर नेम दे दिया है स्टैंडर्ड। और इसी तरीके से अब हम थर्ड पे आएंगे और वहाँ पर भी नेम देंगे, तो यहाँ थर्ड प्रीमियम पे मैंने नेम दे दिया है प्रीमियम।
पैकेजेस के नेम देने के बाद हमने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी देनी होती है। सबसे पहले हम आ गए बेसिक पर और बेसिक के डिस्क्रिप्शन देंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर मैंने कॉपी करके रखी हुई थी ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो, मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी। इसी तरीके से अब मैं आऊँगी स्टैंडर्ड पर और स्टैंडर्ड के डिस्क्रिप्शन दूँगी। यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। यहाँ थोड़ी सी मैं चेंजिंग करूँगी क्योंकि बेसिक में मैं टू कैची यूट्यूब थंबनेल्स दे रही थी ट्वेंटी फोर आवर्स में, और यहाँ पर मैं चेंजिंग करके करूँगी three catchy YouTube thumbnails two days में। तो जहाँ मुझे चेंजिंग करनी थी मैं वहाँ पर कर दूँगी। स्टैंडर्ड के डिस्क्रिप्शन लिख लिया। अब हम आएंगे यहाँ पर प्रीमियम पे और प्रीमियम पे आकर भी यहाँ पर हमें डिस्क्रिप्शन देनी है। तो मैंने यहाँ पर भी कॉपी करा हुआ पेस्ट कर दिया है और यहाँ पर भी जो मुझे चेंजिंग करनी है वो मैं कर दूँगी। यहाँ पर टू कैची यूट्यूब थंबनेल्स की जगह मुझे फोर कैची यूट्यूब थंबनेल्स करने हैं और यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर्स की जगह मुझे थ्री डेज़ करने हैं। तो मैं यहाँ पर चेंजिंग कर लूँगी। उसके बाद यहाँ पे डिलीवरी टाइम सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस टाइम पर काम करके डिलीवर करेंगे। यहाँ मैंने बेसिक में वन डे कर लिया है और यहाँ पर स्टैंडर्ड में टू डेज़ कर लिया है और प्रीमियम में यहाँ पर मैंने थ्री डेज़ कर लिया है। आप भी जिस टाइम देंगे काम करके वो आपने टाइम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर नंबर ऑफ़ थंबनेल्स में आऊँगी, यहाँ सेलेक्ट कर लिया मैंने टू, वन डे में टू और टू डेज़ में यहाँ मैंने सेलेक्ट कर लिया थ्री और यहाँ प्रीमियम में मैंने थ्री डेज़ में सेलेक्ट कर लिए फोर नंबर ऑफ़ थंबनेल्स। उसके बाद हम यहाँ पर इमेज सोर्सिंग में बेसिक पर भी क्लिक कर देंगे और स्टैंडर्ड पर भी और उसके बाद प्रीमियम पर भी। उसके बाद हम यहाँ पे कस्टम डिज़ाइन इमेज में भी बेसिक पर भी क्लिक कर देंगे, स्टैंडर्ड में भी क्लिक कर देंगे और प्रीमियम में भी क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ आएगा सोर्स फाइल, बेसिक पर भी क्लिक कर देंगे, स्टैंडर्ड में भी क्लिक कर देंगे और प्रीमियम पे भी क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे पास आएगा यहाँ पर रिवीजन्स, तो यहाँ पर मैं बेसिक में रिवीजन सेलेक्ट कर लूँगी अनलिमिटेड। उसके बाद मैं स्टैंडर्ड में आऊँगी और स्टैंडर्ड में भी मैंने अनलिमिटेड रिवीजन सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद प्रीमियम में भी मैंने यहाँ पर अनलिमिटेड रिवीजन को सिलेक्ट कर लिया है। सब काम हो गया है। प्राइस भी तो बताने हैं कि कितने प्राइस देने हैं, तो बेसिक के यहाँ पर आपने प्राइस सेलेक्ट कर लेने हैं। मैंने यहाँ पर अभी बेसिक में फाइव डॉलर लिख दिए हैं और उसके बाद मैं स्टैंडर्ड में आई हूँ तो मैंने स्टैंडर्ड में टेन डॉलर सेलेक्ट कर लिए और प्रीमियम में मैंने फिफ्टीन डॉलर सेलेक्ट कर लिए। आप भी अपने काम के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस को सिलेक्ट कर लेंगे और जब आपके ऑर्डर आना शुरू हो जाएं, ऑर्डर्स आएँ, तो फिर आपकी मर्ज़ी, आप इसको चेंज भी कर सकते हैं।
अब ये यहाँ पर आपसे पूछेगा आपने कोई एक्स्ट्रा सर्विस देनी है, अगर आपने देनी है तो कर दें, मुझे कोई नहीं देनी तो इसलिए मैंने यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। उसके बाद हमारे डिस्क्रिप्शन एंड एफएक्यू आ गए। यहाँ पर हमें अपनी डिस्क्रिप्शन देनी है। डिस्क्रिप्शन आपने किसी की कॉपी नहीं करनी, बल्कि आपने ख़ुद से बना के लिखनी है। डिस्क्रिप्शन आपकी बहुत अच्छी बनी हुई होनी चाहिए ताकि उसमें सब कुछ पता चले कि आप क्या काम कर रहे हैं। आपने डिस्क्राइब करना है यहाँ पे कि आप कौन सा वर्क कर रहे हैं, किस तरह करेंगे, तो आपने एक अच्छी सी डिस्क्रिप्शन बनानी है, अट्रैक्टिव होनी चाहिए। मैंने डिस्क्रिप्शन को पहले से कॉपी करके रखा हुआ था ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। अब मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन को पेस्ट कर दिया। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर आएगा फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। ये वो वाला ऑप्शन होता है जैसे कोई भी बायर आया आपकी प्रोफाइल पर, आपसे उसे कोई भी काम करवाना है, अब वो आपसे फ्रीक्वेंटली कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है, तो आप एक सेलर हो, आपको पता है कि बायर आपसे कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछ सकता है आपकी सर्विस के अकॉर्डिंग, तो आपने वो यहाँ पर क्वेश्चंस बताने हैं। अभी मैं यहाँ पर सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे एक ही क्वेश्चन का आंसर बता रही हूँ। आपने क्वेश्चन भी देना है और यहाँ पर आंसर भी देना है ताकि फ्रीक्वेंटली उसको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल जाए। अभी मैं यहाँ पर सिर्फ एक ही क्वेश्चन ऐड करके दिखाऊंगी और उसी का आंसर ऐड करूँगी, क्योंकि हमारा टाइम वेस्ट होगा अगर मैं ज़्यादा करूँगी तो। आप चाहें तो ज़्यादा कर सकते हैं। आपके जहन में जो जो क्वेश्चंस आ रहे हैं कि बायर आपसे कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछ सकता है, आप उसको फ्रीक्वेंटली जवाब दें, तो आपने यहाँ पर क्वेश्चंस ऐड करके उसके आंसर भी ऐड कर देने ताकि फ्रीक्वेंटली बायर को पता चल जाए उसके क्वेश्चन का आंसर। यहाँ पर क्वेश्चन ऐड करना है और उसके बाद यहाँ आंसर लिखना है। तो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख दिया है, what type of thumbnail can you make. इसी तरीके से आप अपनी सर्विस के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वेश्चन लिखेंगे, जैसे मैंने अपनी सर्विस के अकॉर्डिंग लिखा है कि बायर मुझसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि मैं कौन-कौन से टाइप के थंबनेल बना सकती हूँ, तो मैंने यहाँ पर इसलिए ये क्वेश्चन ऐड कर दिया और उसका आंसर भी ऐड कर दिया। I can make thumbnail for education, cooking, sewing, reviews and healthy products. यहाँ पर क्वेश्चन आंसर ऐड करने के बाद आपने यहाँ पर ऐड का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर देना है। जो जो क्वेश्चंस आप करते जाएं वहाँ ऐड पर क्लिक करें और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे सेव एंड कंटिन्यू पर। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला डिस्क्रिप्शन वाला भी कंप्लीट हो चुका है। अब आप आएंगे यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स में। रिक्वायरमेंट्स में कि जैसे कि आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हो सकती है, तो आपने यहाँ पर अपनी सर्विसेज के अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट्स दे देनी है। तो यहाँ पर मैंने अभी लिख दिया वीडियो टाइटल के, मुझे वीडियो टाइटल बताएंगे जब भी तो मैं थंबनेल क्रिएट कर सकूँगी। तो आपने भी इसी तरीके से अपनी सर्विस के अकॉर्डिंग यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स दे देनी है और यहाँ ऐड पर क्लिक करके यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
अब हमारे पास गैलरी का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर हमने पिक्चर देनी है। जैसे मैं थंबनेल की सर्विस दे रही हूँ तो मैं यहाँ पे थंबनेल्स की पिक्चर्स दूंगी, आप भी दे सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे सिर्फ एक ही दे रही हूँ, आप चाहें तो दो, तीन, चार जितनी भी आप देना चाहें दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने पिक्चर को ऐड कर दिया है और ऐड करने के बाद यहाँ पर मैं सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दूँगी। यहाँ पर देखिए मेरी fiverr की गिग क्रिएट हो चुकी है। यहाँ से वेरीफाई नाउ पे फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।